तुम एक ऐसे इंसान हो जिसकी ज़िंदगी में उदासी ज़्यादा समय के लिए रह ही नहीं सकती है। तुम एक ऐसे इंसान हो जिसकी ज़िंदगी में परेशानियाँ ज़्यादा समय के लिए रह ही नहीं सकती हैं। तुम कहीं ना कहीं से परेशानियों का समाधान ढूंढ ही लेते हो। तुम कहीं ना कहीं से हर समस्या को हल कर ही लेते हो, चाहे जैसे करो। तुम्हें हल ढूंढना आता है, ये बहुत आश्चर्यजनक है। होता ये है कि जब कोई कोई भी इंसान परेशान होता है, जब मेरे बच्चों में से जो भी परेशान होता है वो इतना टूट जाता है कि उसको समझ नहीं आता कि वो क्या करे। लेकिन तुम अद्भुत हो, अनोखे हो। मैं तुमसे हमेशा कहता हूँ कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, और अगर मैं कहूँ कि मैं तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ तो ये गलत नहीं होगा। उसका कारण, मैंने मेरे बहुत सारे बच्चे देखे हैं। मैं सब बच्चों के साथ रहता हूँ, मैं सब बच्चों के पास रहता हूँ, मैं किसी में भेदभाव नहीं करता, मैं हर किसी को समान भाव से देखता हूँ। लेकिन जब बात तुम्हारी आती है तो मैं आश्चर्यचकित रह जाता हूँ। कितनी परेशानियाँ नहीं आई तुम्हारी ज़िंदगी में, कितना तुम टूटे नहीं, कितना तुम बिखरे नहीं, तुम्हें ज़िंदगी ने झकझोर कर रख दिया। मुझे पता है कि तुम कैसे थे। तुम उन बच्चों में से थे कि जिसने कभी गिलास भी पानी का उठाकर नहीं पिया, और आज तुम्हारे साथ इतनी परेशानियाँ आई, लेकिन उसके बावजूद भी तुम टूटे नहीं, तुम बिखरे नहीं, तुमने खुद को संभाला, और इतना संभाला कि खुद हंसे भी, संभले भी, और अपने पूरे परिवार को संभाला। तुम्हें पैसों की परेशानी आई तब भी तुमने अपने आप को संभाला। मुझे पता है कि तुमने एक ऐसी भी तंगी देखी है जहाँ पर तुम्हारा गुजारा करना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन वहाँ भी तुम परेशान तो हुए। तुम्हारे मन में बहुत सारी परेशानियाँ आई क्योंकि तुम अपने लिए नहीं, अपनों के लिए परेशान थे। पर उसके बावजूद तुमने हिम्मत नहीं हारी, तुम लगे रहे, लगातार अपने काम में लगे रहे, और आज भी चल रहे हो, आज भी अपने काम में लगे हुए हो। और इन सब चीज़ों को देख के मैं हैरान हो जाता हूँ कि इतनी सारी तकलीफ़ों के बाद तुम खुश कैसे हो लेते हो। थोड़ा सा मुझे भी बताओ। सच में हर किसी को सीखना चाहिए कि खुशियाँ किसको कहते हैं। खुशियाँ ज़्यादा पैसों में नहीं होती, खुशियाँ ज़्यादा धन दौलत में नहीं होती, खुशियाँ तो तुमसे सीखनी चाहिए कि कैसे ढूंढी जाती हैं। अपनों को खुश होते देखते हो तो खुश हो जाते हो, अपनों को तकलीफ़ में देखते हो तो तकलीफ़ में आ जाते हो। कितने अनोखे हो तुम। मैं तो चाहता हूँ कि मेरे बच्चों, हर बच्चे में तुम्हारी तरह काबिलियत होनी चाहिए, खुश रहने की और खुश रखने की। सच में मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। खुश रहो, सदा खुश रहो।